गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा आज हम स्टार्ट करेंगे नया चैप्टर बाइनोमियल थ्योरम। अगर बेटा मैं बाइनोमियल की बात करता हूं तो सबसे पहले जो उसमें वर्ड आता है वो आता है बाई। क्या आता है? बाई। बाई का मतलब टू, बाई का मतलब टू। बेटा देखो हमने अभी तक क्या पढ़ा था, हमने अभी तक पढ़ा था पॉलिनोमियल। क्या पढ़ा था? पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल में क्या था बेटा? ओनली एक वेरिएबल था एक्स। कितना था? ओनली एक वेरिएबल एक्स। अगर मैं बात करूंगा बाइनोमियल की तो बेटा बाइनोमियल के अंदर बाई का मतलब दो, बाई का मतलब दो, मतलब बेटा जो भी मेरी पावर में इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट हो रहा है वो एक वेरिएबल में ना होके बेटा दो वेरिएबल्स के अंदर होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं binomial theorem, a plus x to the power n, जहां पे एन क्या है बेटा? N belongs to natural number. इसको बेटा कई बुक्सों में इसको पॉजिटिव इंडेक्स भी बोला जाता है। नेचुरल नंबर के मीनिंग 1 2 3 4 5 6। ठीक है, अब बात करते हैं बाइनोमियल थ्योरम की। बेटा थ्योरम क्या बोलती है, अगर a plus x to the power n है और अगर मैं इसको एक्सटेंड करूंगा तो बेटा मुझे मिलेगा n C zero a to the power n x to the power zero plus n C one a to the power n minus one x to the power one plus n C two a to the power n minus two x to the power two. अब बेटा काम की बात जरा समझना कि इसके अंदर जो मेरा ये सीक्वेंस चल रहा है इसमें एन ऑलवेज कांस्टेंट है, इंक्रीज क्या हो रहा है? बेस 0 1 2, और ए की पावर देखिए यहां पे एन थी, यहां पे एन माइनस वन, यहां पे एन माइनस टू, और इधर एक्स की पावर 0 1 2। तो बेटा मैंने देखा क्या, जो मेरा ये बेस है, जो मेरा ये बेस है एन में से मैं उसको माइनस कर रहा हूं और x की पावर को मैं वही बेस लगा दे रहा हूं। जैसे कि यहां पे मेरा बेस 1 था तो मैंने a to the power n minus one किया, x to the power 1 किया। इधर बेस बेटा मेरा 2 था तो a to the power n minus two और x to the power 2 किया। तो बेटा अगर मैं इसी सीक्वेंस में आगे जाता हूं तो इसी सीक्वेंस में कभी ना कभी मैं r मानूंगा किसी भी नंबर के लिए। अगर तो मेरा एनसीआर होगा तो इधर क्या आएगा, a to the power n minus r। क्यों, मेरे पास क्या था, एन माइनस वन था जो इधर, तो यहां पे क्या आएगा एन माइनस आर और x to the power r, और एंड में क्या हो जाएगा बेटा, जब ये जीरो बढ़ते बढ़ते कहां हो जाएगा, एन हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा n C n a to the power zero x to the power n. अब बेटा काम की बात यह है कि ये जो मेरा एक्सपेंशन है, इस एक्सपेंशन के अंदर ए और एक्स है, एन की तो बात हुई कि हमारे पास एन क्या होगा बेटा, नेचुरल नंबर होगा, उसको हम पॉजिटिव इंडेक्स भी बोलते हैं। ठीक है, दूसरी बेटा मेरे पास जो ए और एक्स है बेटा, ये नेचुरल नंबर के अलावा, रियल नंबर के अलावा कॉम्प्लेक्स नंबर भी हो सकते हैं। Expansion is also valid for a comma x belongs to complex number. ठीक है, इधर बेटा हम बात करते हैं, एक मेरे पास नया चीज आई थी क्योंकि एन तो मुझे ऑलरेडी क्वेश्चन में दे रखा था, ए भी मुझे क्वेश्चन में दे रखा था, एक्स भी मुझे क्वेश्चन में दे रखा था। जो बेटा नई टर्म मैंने यहां पे इंट्रोड्यूस की है वो इंट्रोड्यूस की है बेटा आर। क्या इंट्रोड्यूस की है? आर। तो बेटा आर जो होगा मैं उसके बारे में क्या बोलूंगा कि आर होगा, आर की वैल्यू पहली बात तो इंटीजर होगी। क्या होगी? इंटीजर होगी, क्योंकि हम बात करते हैं इंटीजर वैल्यूज की। ठीक है, और ये कहां से कहां, पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू की 1 2 3 4, और ये कहां से कहां तक होगा बेटा, ज़ीरो से लेके एन तक, ज़ीरो के बराबर और ज़ीरो से बड़ा और एन के बराबर और एन से छोटा। तो बेटा मैं बात करता हूँ, मेरी स्टार्टिंग हुई थी बेटा ज़ीरो से, वन से, टू से, कहाँ तक गई बेटा? एन तक। मतलब ज़ीरो से एन टर्म मुझे मिली है। इसका मतलब नंबर ऑफ़ टर्म्स कितनी होगी बेटा मेरे पास? नंबर ऑफ़ टर्म होगी बेटा एन प्लस वन। कितनी हो गई? एन प्लस वन। देखो जैसे आप जानते हो, अगर मैं सिंपल सी बात बोलता हूँ, देखो अगर मैंने बोला एक्स प्लस टू की का होल स्क्वायर, तो क्या आता है बेटा? X square plus two a x plus x square a ले लेते हैं, x square plus two a x plus a square. अगर बेटा मेरे पास एक्स प्लस ए का होल क्यूब होता तो कितनी टर्म आती बेटा? चार टर्म आती। तो अगर बेटा यही मेरे पास x plus ए की पावर n है तो कितनी टर्म आएँगी? n plus one term आएँगी। और बेटा अभी हमने जो पढ़ा, जो मेरे पास ये बाइनोमियल थ्योरम थी, ये कहाँ से निकली बेटा? एक्चुअल में ये जो चीज़ है बेटा, इसको प्रूव करने के लिए हमने इंडक्शन का यूज़ किया था। किसका यूज़ किया था? इंडक्शन। और जो ये कोफिशिएंट हमने लिए हैं NC zero, NC one, NC two, बेटा इसको निकालने के लिए हमने बेसिकली पास्कल ट्रायंगल को यूज़ किया था। किसको बेटा? पास्कल ट्रायंगल को। बाद में हमने सिंप्लीफाई करके एक नया टर्म का इंट्रोड्यूस दे दिया एनसी वन। अभी हम आगे चलेंगे तो मैं आपको बताऊँगा पास्कल ट्रायंगल को हमें यूज़ कैसे करना है यहाँ पे, क्योंकि स्टार्टिंग की बात करेंगे तो स्टार्टिंग में तो हम पास्कल ट्रायंगल से ही हैंडल हैंडल कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम बात करते हैं तो मेरा पास्कल ट्रायंगल क्या होता है? वन वन वन, फिर ये वन, उसके बाद इन दोनों का सम कितना आएगा? टू, और आखिर में वन, उसके बाद वापस वन, दोनों का सम कितना आ गया? थ्री, दोनों का सम थ्री, आखिर में वन, उसके बाद वन, दोनों का सम फोर, दोनों का सम सिक्स, दोनों का सम फोर, दोनों का सम वन। तो बेटा ये सिंगल के लिए, ये डबल पावर वन, ये पावर ज़ीरो, ये पावर वन, ये पावर टू, ये पावर थ्री, ये पावर फोर। देखो हम खुद जानते हैं ये पावर टू था। देखो अगर मैं बोलता हूँ x प्लस ए का होल स्क्वायर, तो मेरे पास क्या था? एक्स स्क्वायर। अगला टर्म क्या होगा? प्लस, देखो ए तो ए मेरा है बेटा जो, वो ए की पावर ज़ीरो था इधर, ए की पावर ज़ीरो, उसके बाद एक्स और ए की पावर वन, एक्स वन हो गया, एक घट गया, और उसके बाद एक्स ज़ीरो हो गया और ए मेरा क्या हो गया? स्क्वायर हो गया। और जो इसके आगे कोएफिशिएंट लग रहे हैं वो बेटा पास्कल ट्रायंगल के जो टू में थे वन टू वन, वही लग जाएँगे, वन टू वन। क्या समझ में आया? अगर बेटा मेरे पास x प्लस ए का होल क्यूब होता, क्या होता? होल क्यूब। तो स्टार्टिंग में x की क्यूब, उसके बाद x की डिग्री घटती जाएगी और a की डिग्री बढ़ती जाएगी। उससे अगला क्या आएगा? एक्स स्क्वायर ए, उससे अगला एक्स ए स्क्वायर और आखिर में ए की पावर क्यूब। अच्छा, और इनके आगे कोएफिशिएंट्स क्या आएँगे बेटा? पास्कल ट्रायंगल थ्री के, one into three into three into one. और आप जानते हैं ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला यही होता है। देखो सिंप्लीफाई कर देता हूँ मैं, x cube plus a cube plus three A x a plus x यही होता है हमारे पास फॉर्मूला बेटा। अगर मैं फोर की बात करूँगा तो बेटा फोर को खोलने का तरीका ही बेटा मेरे पास यही हो जाएगा। X प्लस ए की power four that is x की power four plus x cube a plus x square a square plus x a cube plus a की पावर फोर और आगे क्या आएगा बेटा? पास्कल ट्रायंगल कोफिशिएंट तो फोर के लिए क्या थे? One four six four one तो इधर क्या जाएगा? One four six four one. क्या समझ में नहीं आया? अब बेटा देखो, ये जो चीज़ थी ना बेटा, इन चीज़ों को अगर मुझे ये तो मुझे पास्कल ट्रायंगल पता था zero one two three four के लिए, बट अगर मैं इसी सीक्वेंस में एन डिग्री तक जाता तो या फिर तो मेरे पास ऑप्शन ये था कि मैं एन तक पास्कल निकालता, ठीक है, जो कि बहुत टिपिकल हो जाता। तो मैंने क्या किया बेटा, इसको जनरल, इसको पूरे को एनालाइज करके इन सभी के लिए अपनी तरफ़ से एक नई टर्म इंट्रोड्यूस कर दी एनसीआर। क्या इंट्रोड्यूस कर दी? एनसीआर। तो ये जो मेरे पास आए थे, देखो अगर मैं ध्यान से देखूँ, अगर मैं बाइनोमियल थ्योरम को जो मैंने अभी बोला था उसी की बात करता हूँ, तो x plus a to the power four का एक्सपेंशन क्या होगा? N four C zero x to the power four, four C zero, देखिए अभी हमने क्या पढ़ा था, ये पढ़ा था हमने, a to the power n था, हमने आगे आगे पीछे लिख दिया तो आगे पीछे कर देते हैं, चलो आपके लिए कंफर्टेबल होगा। A plus x to the power four, तो क्या होगा बेटा, फोर सी जीरो ए की power four plus four C one a की power three x plus four C two a square x square plus four C three a x cube plus four C four a की पावर फोर। तो बेटा फोर सी जीरो कितना होता है? वन, तो ए की power four, four C one कितना होता है बेटा? Four a cube x, four C two कितना होगा बेटा? फोर सी टू होगा बेटा four factorial upon two factorial upon two factorial into a square into x square. बेटा कट के ये बन जाएगा बेटा मेरे पास सिक्स, फोर सी थ्री होता है बेटा, वापस मेरे पास फोर हो जाएगा ए एक्स क्यूब और आखिर में बेटा एक्स की पावर फोर आ जाएगा। तो अगर मैं ध्यान से देखूँ, देखो वही चीज मुझे मिल गई, एक्स की power four, four x cube ये, ये मिल गया, ये, ये टर्म मुझे इधर मिल गई, ये टर्म मुझे बेटा इधर मिल गई और आखिर में ए की पावर फोर मुझे बेटा इधर मिल गया। तो बेटा जो मेरा बेसिक बाइनोमियल थ्योरम था बेटा, मैंने क्या किया, इनिशियली इसको इंडक्शन से देखा, उसके बाद मैंने देखा कि ये पास्कल ट्रायंगल को फॉलो कर रहा है, तो पास्कल ट्रायंगल को फॉलो करने के लिए मैंने एक जनरलाइज टर्म दिया एनसीआर के टर्म में, जो कि इसको इजीली फॉलो अप कर सकता है, क्योंकि अगर मेरे पास एन एन टर्म के लिए आ जाए तो पास्कल ट्रायंगल से फाइंड आउट करना मेरे लिए क्या हो जाएगा, ये टिपिकल होगा। और बेटा एनसीआर के बारे में हम ऑलरेडी एक बात और जानते हैं कि एनसीआर का मतलब होता है selection of r object out of n object. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। आगे हम क्या बोल रहे थे बेटा, मेरे पास क्या आ गया था बेटा, मेरे पास एन तक हमने बात कर ली थी। अब हम बात करेंगे बेटा coefficient. Here coefficient of term NC zero, NC one dot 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 NCR are known as binomial coefficient. बेटा इधर जो एनसी जीरो चल रहा है, NC zero, NC one, NC two, बेटा इन सबको मैं क्या बोलूँगा, बाइनोमियल कोफिशिएंट बोलूँगा।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अभी हम देखेंगे पॉइंट डी। पॉइंट डी क्या बोलता है बेटा? Binomial coefficient equidistance from beginning and end are always equal. बेटा अगर मैं बाइनोमियल कोफिशिएंट की स्टार्टिंग से और एंड की बात करूंगा तो दोनों ऑलवेज इक्वल रहेंगे। मैंने बोला N C zero is equal to N C N, बेटा ये पहला, ये आखिरी, N C one is equal to N C N minus one, ये सेकंड और ये सेकंड लास्ट। तो बेटा ऐसे ही अगर मैं बात करता हूं N C two is equal to N C N minus two, तो मैंने क्या देखा बेटा, जो इधर आर था वो इधर एन माइनस आर था, तो मुझे क्या मिल गया बेटा, N C R is equal to N C N minus R. बेटा सिंपल सी अगर बात देखूं, इसका जो सिंपल सा प्रूफ देखते हैं तो एनसीआर क्या होता है बेटा, NCR is equal to N factorial upon N minus R factorial into R factorial. और ये कितना हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा बेटा N factorial upon R factorial into N minus R factorial. दोनों बेटा मेरे क्या हैं, इक्वल। अगर दोनों इक्वल हैं इसका मतलब NCR is equal to N C N minus R होगा। चलिए हम आगे कंटिन्यू करते हैं बेटा। अगला पॉइंट है बेटा ई। पॉइंट ई क्या बोलता है बेटा, अभी जो हमने देखा बेटा वो सब समेशन में था। अगर वो सीरीज समेशन में थी तो बेटा क्या मैं इसको समेशन में लिख सकता हूं, a plus x to the power n में। देखो काम सी बात देखना बेटा, क्वेश्चन के अंदर जो हमने देखा था ये क्या था बेटा, देखो एन सी जीरो ए की power n x to the power zero, N C one a की power n minus one x की पावर वन। तो बेटा मेरे पास ये आ गया था। अगर बेटा इसी इसके अंदर जो मुझे टर्म मिली है, अगर मैं आर को जीरो रखता हूं तो मुझे फर्स्ट टर्म मिलेगी, अगर मैं आर को वन रखता हूं तो सेकंड टर्म मिलेगी, अगर मैं आर को टू रखता हूं तो मुझे थर्ड टर्म मिलेगी। मतलब बेटा ये है कि अगर मैं समेशन लगाता हूं और समेशन में वही टर्म निकाल देता हूं और आर की वैल्यू कहां से जीरो से एन तक, तो आर जीरो रखूंगा तो मुझे जीरो एन सी जीरो मिलेगा, N C zero a to the power n into x to the power zero. जब वन रखूंगा तो N C one a to the power n minus one x to the power one. ये आर कहां से कहां चलेगा बेटा, जीरो से लेके एन तक चलेगा। तो बेटा जो मेरे पास जो बाइनोमियल एक्सपेंशन था उसको बेटा मैं कंप्रेस फॉर्म में भी लिख सकता हूं। और बेटा हमारे काम की यही फॉर्म ज्यादा आती है कि मैं इसको ये कैसे लिखूं, क्योंकि अगर ये मुझे आ गया तो बेटा हमारा बाइनोमियल में सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यही है, बाइनोमियल की स्टार्टिंग भी यही है जिससे हम सारे कॉन्सेप्ट को हैंडल करते हैं। बेटा एक बात सोचना, अगर मान लो अभी तक अभी तो हमने पढ़ा था a plus x to the power n, अगर a minus x to the power n होता तो मैं क्या करता बेटा, कुछ नहीं करता, वही जो फॉर्मूला है उसको एज इट इज लिखता, सिर्फ चेंजेस क्या होते, summation r equal to zero से एन तक N C r a to the power n minus r. अब दो काम की बात, इधर बेटा प्लस एक्स था, इधर मेरा माइनस एक्स है, तो मैं इसे क्या लिख दूंगा, minus x to the power r. अब काम की बात समझना, ये बेटा ये minus x to the power r में से अगर मैं माइनस कॉमन लेता हूं तो बाहर क्या निकलेगा, minus one to the power r N C r a to the power n minus r x to the power r. अब देखो काम की बात, ये जो सीरीज थी प्लस की और जो माइनस की, देखो दोनों में एज इट इज है, सिर्फ एक डिफरेंस बेटा जा रहा है minus one to the power r का। मतलब दोनों सीरीज एक समान होंगी, सिर्फ और सिर्फ साइन का डिफरेंस होगा, वो भी क्यों, minus one to the power r का। अब काम की बात समझना बेटा, मेरा आर जब जब इवन होगा तो मुझे पॉजिटिव देगा और ऑड होगा तो नेगेटिव देगा। मतलब मुझे सीक्वेंस क्या मिलेगा बेटा, अल्टरनेट। जैसे एन से आर जीरो डालो पॉजिटिव, आर वन डालो नेगेटिव, आर टू डालो पॉजिटिव, आर थ्री डालो नेगेटिव। मतलब बेटा मुझे सीक्वेंस एज इट इज यही मिलेगा, बस साइन क्या होगा, पहला पॉजिटिव, दूसरा नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, अल्टरनेट अल्टरनेट, ठीक है ना। और लास्ट में क्या हो जाएगा, minus one to the power n हो जाएगा। क्या हो जाएगा, minus one to the power n हो जाएगा, ठीक है। तो बेटा ये मेरा आ गया नेगेटिव वाला, ठीक है। अब एग्जाम में क्या करना होता है बेटा, एग्जाम में हमको उल्टा सोचना होता है। क्या सोचना होता है, उल्टा। देखो मान लो एक ही जगह मैं यहाँ पे ए बोल रहा हूं, एक ही जगह वन होता तो क्या होता बेटा, काम की बात समझना, बहुत काम की बात बोल रहा हूं बेटा मैं भी। मैंने कहा अगर एक ही जगह वन होता, जैसे ये बोल रहा one plus x to the power n, तो क्या मिलता, इसकी जो फर्स्ट टर्म है वो वन हो जाती और one to the power anything is equal to one, मतलब मुझे क्या मिल जाता, N C r x to the power n minus r. और अगर ये माइनस, ये मुझे वन माइनस एक्स होता तो क्या होता, माइनस वन, इसका बाहर आ जाता, अभी हमने पढ़ा था, क्योंकि मेरे पास यही आता माइनस एक्स के साथ और माइनस एक्स में से माइनस बाहर निकल के मेरा ये बन जाता। अब देखो एग्जाम में क्या होता है बेटा, अभी तक हमने पढ़ा यहां से यहां कैसे पहुंचे, एग्जाम में बेटा हमको उल्टा सोचना होगा, यहां से यहां कैसे पहुंचू, यहां से यहां कैसे पहुंचू। तो एग्जाम्पल लेते हैं, मैंने लिया आपको बेटा समेशन आर से जीरो, जीरो से बेटा थर्टी तक, NCR three to the power r. अब काम की बात समझना बेटा, ये जो मुझे सीरीज इधर मिली है, मैंने कहा बेटा summation r is equal to zero से थर्टी तक, thirty C r three to the power r. अब बेटा काम की बात देखो, जो हमने अभी तक पढ़ा था वो क्या था बेटा, summation r is equal to zero to n, N C R, N C R a to the power n minus r into x to the power r. बेटा अगर मैं दोनों को कंपेयर करता हूं तो क्या इधर मेरे पास कितनी टर्म थी बेटा, तीन टर्म, एक दो तीन, और इधर कितनी है बेटा, दो टर्म, एक दो। इसका मतलब बेटा इनमें से कोई एक टर्म वन है। क्या है, क्योंकि मल्टीपल में अगर मैं बात करता हूं तो मल्टीपल में वन होने पे ही वो टर्म गायब होगी। अब मुझ, मैं अगर देखता हूं ये आर था, एज इट इज ये आर है, इसका मतलब टर्म ये वाली गायब हुई कि ये वाली, ये वाली गायब हुई, मतलब बेटा वन की वैल्यू इधर इसके अंदर रख दो, ए की वैल्यू बेटा मेरे पास क्या आ गई वन, और एक्स कितना आ गया बेटा मेरे पास थ्री। तो बेटा ये फॉर्मूला क्या आ गया बेटा इसका, ये आ गया बेटा मेरे पास, होता क्या है a plus x to the power thirty होना चाहिए था, और एक्स मेरा थ्री है और ए मेरा वन है, तो मुझे क्या मिलेगा बेटा one plus three to the power thirty, that is four to the power thirty. क्या समझ में आया सभी को? देखो वही मैंने लिखा था आपको one plus four to the power thirty. अब देखो अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं बेटा, मैंने बोला summation r is equal to zero to thirty, thirty C r x minus four थर्टी माइनस आर. अब काम की बात फिर से फिर से यही फॉर्मूला अगर मैं बात करता हूं, देखो अभी जो मुझे दे रखा है, मुझे बेटा दे रखा है ये चीज, और जो हमने फॉर्मूला पढ़ा है वो पढ़ा है बेटा ये वाला। तो अगर मैं दोनों में कंपेयर करता हूं तो बेटा इसके अंदर और इसके अंदर देखो ये टर्म है जो वो प्रेजेंट है, कौन सी, ये टर्म इधर प्रेजेंट है एन माइनस आर वाली, कौन सी, एन माइनस आर वाली। मतलब बेटा यहां पे कौन वन है, x is equal to क्या है बेटा मेरे पास वन है, और ए इज इक्वल टू क्या है बेटा x माइनस फोर है। मतलब इस क्वेश्चन के अंदर बेटा मुझे x तो मेरा आ गया वन और a कितना आ गया बेटा x माइनस फोर। देखिए यही तो था, a कितना आ गया x माइनस फोर और x कितना आ गया वन। तो बेटा मेरे पास क्या आ जाएगा a प्लस एक्स, तो a हो गया x माइनस फोर, x हो गया वन, तो बेटा मुझे क्या मिला x minus three to the power fifty. Clear हुआ क्या, सभी को समझ में आया? अगली बात करते हैं बेटा जनरल टर्म की, इसकी बात करते हैं जनरल टर्म। बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट, अभी मैंने कहा था जनरल टर्म। बेटा जनरल टर्म क्या होती है, अभी जैसे कि हमने पढ़ा था बेटा कि ये जो ये सीरीज कहां से आई थी, जनरल टर्म बेटा मतलब जो वो टर्म जो हर एक टर्म को सीक्वेंस के अंदर, सीरीज के अंदर हर एक टर्म को जो रिप्रेजेंट कर दे बेटा उसको बोलते हैं जनरल टर्म। तो बेटा समेशन में जो हम लिखते हैं बेटा वही हमारी ऑलवेज जनरल टर्म होती है। क्यों? अगर मैं आर को चेंज करता जाऊंगा मुझे वो टर्म मिलती हुई जाएगी। तो बेटा ये जो टर्म होती है यही मेरी क्या होती है बेटा जनरल टर्म। तो बेटा जनरल टर्म क्या आ गई मेरे, मेरे पास N C R A to the power N minus R X to the power R. बेटा इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं टी आर प्लस वन। अब डाउट हुई हो तो आर प्लस वन मतलब, मतलब क्या है सर? बेटा देखो जब मेरा फर्स्ट टर्म में आर क्या था बेटा जीरो था, फर्स्ट टर्म में आर क्या था जीरो था, सेकंड टर्म में आर क्या था वन था, थर्ड टर्म में आर कितना था टू था। मतलब अगर मेरा are to है तो टर्म कौन सी होगी थ्री, अगर आर मेरा फोर टर्म कौन सी होगी फाइव, अगर आर मेरा जीरो तो टर्म कौन सी होगी वन। तो बेटा इसलिए मेरे पास इसको मैं क्या बोलूंगा बेटा T R plus one. Okay अब चलते हैं बेटा अगले पॉइंट पे, पॉइंट नंबर जी। बेटा वो क्या बोल रहा है टी आर। बेटा अगर मैं देखो अभी तक हमने जो बात की थी वो हमने की थी बिगनिंग से, कि बिगनिंग से मेरी T R plus one term कौन सी होगी, ठीक है ना। बट अगर मैं बोलता हूं एग्जामिनर आपसे पूछ ले कि बताओ एंड से आर एट टर्म कौन सी होगी, कहां से, एंड से R at term, R at term from the end. तो बेटा ये ऑलवेज बिगनिंग से N minus R plus two के टर्म के बराबर होती है। तो चाहो तो एंड से आर एट टर्म निकाल लो, चाहो तो बिगनिंग से ये निकालो। बेटा ये फॉर्मूला हमारे पास बहुत रेयर काम आता है, फिर भी हमने आपको लिखा दिया है। वैसे मैं एक बात कहता हूं कि इसके अगर आप इस फॉर्मूले को भूल जाओ तो एक सिंपल सा अल्टरनेटिव और है मेथड टू। वो क्या बोलता है कि अगर मुझे टी आर एंड से निकालना है तो क्या करो, एक्सचेंज कर दो ए और एक्स को। एग्जाम्पल मैं आगे कराऊंगा, उससे आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं बेटा। अगला पॉइंट क्या बोल रहा है बेटा, देखिए अगले पॉइंट की बात करते हैं बेटा। अगला पॉइंट बोल रहा है बेटा सम ऑफ कोफिशिएंट। अगर आपसे बाइनोमियल के अंदर जितने भी कोफिशिएंट आ रहे हैं उनका सम पूछा गया है तो बेटा ऑलवेज वेरिएबल को वन पुट कर दो। और अगर sum of all binomial coefficient पूछा गया है तो बेटा एक्स और ए दोनों को वन पुट कर दो। देखो समझना जरा बेटा, मेरे पास सिंपल सीरीज क्या थी, a plus x to the power n, n C zero a की power n x zero, n C one a की power n minus one x one dot dot dot. अगर बेटा मुझसे पूछा गया सम ऑफ बाइनोमियल कोफिशिएंट, मतलब मुझसे पूछा गया n C zero plus n C one plus n C two dot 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 n C n, मतलब बेटा ना तो मुझे ए चाहिए ना ही मुझे एक्स चाहिए, इसका मतलब दोनों मेरे क्या हो गए वन। तो अगर मैं दोनों को वन पुट कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा, देखो बेटा one plus one to the power n is equal to n C zero n C one dot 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 n C n. तो बेटा ध्यान रखना ये जो है बेटा ये मेरे पास एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसको हम अलग से भी डिस्कस करेंगे कि sum of binomial coefficient is always two की पावर एन, टू की पावर एन, ठीक है। अब हम, अब एक बात सोचना बेटा कि ये मेरे बाइनोमियल कोफिशिएंट थे, बट अगर मैं बोलता हूं ओनली कोफिशिएंट, ओनली कोफिशिएंट, तो बेटा ओनली कोफिशिएंट वो होता है जो वेरिएबल को छोड़ के होता है, और इधर ए मेरा क्या है, कांस्टेंट। तो बेटा अगर मैं बात करता हूं कोफिशिएंट की तो ये पूरी टर्म मेरी क्या हो जाएगी, कोफिशिएंट, मतलब वेरिएबल को छोड़ के जितने भी कांस्टेंट हैं वो सभी किसमें आते हैं, कोफिशिएंट के अंदर काम आते हैं। तो बेटा ध्यान रखना, अगर वही मैंने पहले पॉइंट बोला था कि अगर कभी भी आपको सभी कोफिशिएंट पूछे गए हैं तो वेरिएबल को वन डाल दो, सम ऑफ कोफिशिएंट। देखो इसका मतलब क्या है बेटा, इसके अंदर मैं बात करूं बेटा, मुझसे पूछा गया sum of coefficient, sum of coefficient मतलब एन सी जीरो ए की power n plus n C one a की पावर एन माइनस वन, मतलब एक्स को हटा के जितने भी कोफिशिएंट है सभी का सम। तो क्या करूंगा मैं, एक्स को वन पुट कर दूंगा। तो बेटा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर कभी भी आपसे सम ऑफ ऑल कोफिशिएंट पूछा हो तो जितने भी वेरिएबल हैं सभी को वन पुट कर दो। अभी हम एग्जांपल करेंगे तो और ज्यादा समझ में आएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं बेटा। अगली चीज मिडिल टर्म। बेटा हम मिडिल टर्म को ऑलरेडी पीएनसी के अंदर पढ़ चुके हैं, फिर भी थोड़ा सा एक बार बात और कर लेते हैं। हम ऑलरेडी इसको पूरा हमने डेप्थली पढ़ा है, फिर भी एक बार इंट्रोडक्शन दे देता हूं। ओनली डिपेंड किस पे करता है, एन पे। मैंने आपको पहले ही बताया था, एन या फिर तो इवन होगा या ऑड होगा। अगर एन ऑड है तो नंबर ऑफ टर्म कितनी होती है, एन प्लस वन, तो वो नंबर ऑफ टर्म कितनी आ गई बेटा मेरे पास, इवन। अगर एन ऑड तो टर्म कितनी, इवन। अगर एन इवन तो नंबर ऑफ टर्म कितनी, एन प्लस वन, इसका मतलब ऑड। और मैं जानता हूं अगर ऑड टर्म है तो मिडिल टर्म कितना निकलेगा, सिर्फ एक। और अगर इवन टर्म्स है तो मिडिल टर्म कितनी निकलेंगे बेटा, दो, ठीक है। तो अगर दो मिडिल टर्म होंगी तो मैं क्या मिडिल टर्म कौन सी होगी बेटा, T n plus one by two, T n plus three by two, और इधर T n plus two by two. बेटा इसका पूरा डेरिवेशन की यही मिडिल टर्म क्यों है, ये मैं आपको पीएनसी में ऑलरेडी डिस्क्राइब कर चुका हूं। क्लियर हुआ? अगला पॉइंट देखते हैं बेटा, greatest binomial coefficient of is middle term. बेटा अगर आपसे ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोफिशिएंट पूछा गया, काम की बात समझना, मैंने बोला मैंने बोला बाइनोमियल कोफिशिएंट ना कि कोफिशिएंट, क्योंकि अगर मुझसे ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट पूछा तो हम उसको आगे पढ़ेंगे एनजीटी के अंदर, बट अगर बाइनोमियल कोफिशिएंट पूछा तो बेटा मैं पढ़ू, मेरी ग्रेटेस्ट टर्म कौन सी होगी बेटा? मिडिल टर्म। बेटा आपने अभी देखा था बेटा बाइनोमियल कोफिशिएंट का मतलब N C zero, N C one, N C two, ठीक है। और ये कहां से निकले थे बेटा, याद है आपको पास्कल ट्रायंगल। और पास्कल ट्रायंगल में जो बीच की टर्म होती थी वो सबसे बड़ी टर्म हुआ करती थी हमारे पास। हमने कुछ पास्कल ट्रायंगल निकाले भी थे, देखो जैसे कि हमने यहां पे निकाला था, ये देखिए मिडिल टर्म मेरी हाईएस्ट टर्म है, मिडिल टर्म मेरी हाईएस्ट टर्म है, एक दो तीन चार पांच, पांच का मतलब सिर्फ एक मिडिल टर्म आएगी, वो क्या होगी मेरी हाईएस्ट। अगर मैं इवन चार टर्म होंगे, एक दो तीन चार, तो देखो दोनों बीच की मिडिल टर्म क्या है मेरी हाईएस्ट टर्म है, ठीक है ना। तो अगर मैं बाइनोमियल कोफिशिएंट की बात करूंगा तो जो मिडिल टर्म होती है वही मेरी बेटा ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोफिशिएंट हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे हम एक आध क्वेश्चन करते हैं। अब थोड़ा जो हमने थ्योरी पढ़ी उसको एक्सप्लेन करते हैं। सबसे पहला question, expand three x plus one by x to the power five. बेटा देखो एक्सपेंड का मतलब, देखो सिंपल सी हमने जो फॉर्मूला पढ़ा था, इधर देखो ए क्या है बेटा मेरे पास थ्री की पावर एक्स, और एक्स क्या हो गया वन बाई एक्स। सिंपल सी बोलता हूं a plus b, a plus b to the power five, तो मेरे पास क्या था n C zero, n C zero मतलब five C zero, a to the power, a to the power n मतलब three x to the power five into b to the power zero, one by x to the power zero, n C one a to the power n minus one, that is five minus one four हो गया, into b to the power one that is one by x to the power one. तो सिंपल चलता जाएगा बेटा, ये मेरा क्या आ गया बेटा सबसे पहले, उसके बाद एन सी टू ए की थ्री एक्स की पावर, दोनों का डिफरेंस तीन, और इसके ऊपर ये जो बेस था वो मेरा इधर आ गया। अगला देखो three x to the power, दोनों का डिफरेंस टू, और इधर इसकी पावर क्या आएगी जो मेरा आर था। ऐसे बेटा मैंने इसको एक्सपेंड कर दिया। तो पहली बात तो बेटा नंबर ऑफ टर्म पावर क्या थी बेटा इसकी फाइव, इसका मतलब टर्म्स कितनी होंगी इसके अंदर बेटा six, n plus one term होती है। देखो एक दो तीन चार पांच छह। एक बात बताना, अगर इसमें छह टर्म है तो मिडिल टर्म कितनी आएंगी बेटा दो। कौन कौन सी, कौन कौन सी, अगर मैंने बोला था फाइव है तो याद है n plus one by two मतलब five plus one by two that is, that is three, तो वन टू थ्री ये बेटा मिडिल टर्म होगी। और क्या था n plus three by two that is five plus three by two that is four, और ये मेरी मिडिल टर्म होगी। देखो काम ध्यान से देखना, ये लास्ट, ये दोनों लास्ट टर्म, उसके बाद ये और ये सेकंड लास्ट टर्म, बची कौन सी ये और ये, तो ये दोनों क्या होंगी बेटा मेरी, दोनों की दोनों मेरी क्या होंगी बेटा मिडिल टर्म। अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा, आपसे पूछा गया है find sixth term in this expression. आपसे बोला है छठा सिक्स टर्म, तो मैंने कहा टी सिक्स, और मैं जानता हूं कि जब मैं इसको लिखूंगा तो always T R plus one की फॉर्म में लिखता हूं, तो सिक्स को क्या लिखूंगा मैं फाइव प्लस वन, इसका मतलब आर कितना आ गया फाइव, और अगर आर फाइव आ गया तो टी आर निकाल लेते हैं। टी आर क्या था एन सी आर एन कितना है? एट और आर कितना निकला मेरा? फाइव तो एट सी आर उसके बाद a to the power n minus r a कितना है बेटा मेरे पास? थ्री एक्स का स्क्वायर थ्री एक्स का whole square n minus r that is eight minus five that is three into b to the power r b कितना है बेटा? Minus one upon two x to the power r r क्या था बेटा मेरे पास? फाइव क्या समझ में आया नहीं आया? ये क्या होगी बेटा मेरे पास? टी सिक्स हो गई। बेटा अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूँगा सिंप्लीफाई करने बेटा मेरे पास ये चीज़ आ गई। अब काम की बात समझना। देखो मैंने आपसे क्या कहा था कि जो भी मेरे पास टर्म में ये वाला एनसीआर वाला पार्ट होगा, वो होगा बाइनोमियल कोएफिशिएंट क्या होगा? बाइनोमियल कोएफिशिएंट मतलब इस टर्म के अंदर आपसे पूछे कि बताओ टी सिक्स टर्म का बाइनोमियल कोएफिशिएंट क्या था? किसका? टी सिक्स का बाइनोमियल कोएफिशिएंट क्या था? तो बेटा वो था एट सी फाइव वो कितना था बेटा? एट सी फाइव बट अगर एग्जामिनर ने आपसे पूछ लिया कि बताओ टी सिक्स का कोएफिशिएंट क्या था बेटा तो बेटा इसका जितने भी कांस्टेंट हैं वो सभी क्या होंगे बेटा? कोएफिशिएंट होंगे। तो देखो इसके जो मैंने सॉल्व किया तो ये पूरा हिस्सा क्या इसका कोएफिशिएंट है कि नहीं है? माइनस भी कांस्टेंट है एट सी फाइव भी कांस्टेंट है थ्री की पावर थ्री भी कांस्टेंट है टू की पावर फाइव भी कांस्टेंट है। तो बेटा कोएफिशिएंट कितना होगा? Minus eight two eight C five three to the power three upon two की पावर फाइव। ये बेटा मेरा क्या आ गया? बेटा ये मेरा आ गया कोएफिशिएंट। ठीक है, अब हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है बेटा? Find find middle term of x plus three to the power eight x plus three to the power eight काम की बात समझना। अभी हम मिडिल टर्म पढ़ चुके हैं, पहला काम तो हम देखते हैं x plus three to power eight n कितना आ गया एट अगर एन इवन है तो नंबर ऑफ़ टर्म कितनी होंगी? और याद है ना एन प्लस वन टर्म होती है। एन प्लस वन मतलब नाइन टर्म नाइन टर्म का मतलब ऑड ऑड का मतलब याद है सिंगल टर्म ऑड का मतलब single term single middle term आएगी और सिंगल मिडिल टर्म क्या थी? N plus two by two n plus two by two तो eight plus two by two that is T five और टी फाइव का मतलब फोर प्लस वन। बेटा देखो बच्चा फॉर्मूला भूल जाता तो याद रखना बेटा, मेरे पास तीन चीज़ें निकली थी अभी तक। कितनी चीज़ निकली थी बेटा मेरे पास? मिडिल टर्म के फॉर्म में तीन चीज़ निकली थी। एक तो निकली थी T n plus one by two एक था T n plus two by two एक था T n plus three by two. बेटा काम की बात समझना, अगर मैं टू हूँ और अगर मैं, मुझे पता है ये पूरा मेरा इंटीजर होगा, क्या होगा? इंटीजर तो मैं एन क्या रखूँ कि मुझे ये इंटीजर आ जाए? एन को ऑलवेज ऑड होना पड़ेगा। इसमें भी एन को ऑड होना पड़ेगा और इसमें एन को इवन होना पड़ेगा। तो आप उल्टा भी सोच सकते हो कि तीनों में से कौन सा मिडिल टर्म होगा। ये कब यूज़ करूँगा मिडिल टर्म में? जब एन क्या होगा मेरा? इवन होगा। इन दोनों को यूज़ कब करूँगा? जब एन क्या होगा बेटा मेरा? ऑड होगा, तभी टू इनको डिवाइड कर पाएगा। तो बच्चा अगर भूल जाए तो हम उल्टा भी सोच सकते हैं। तो इधर देखो एट एन क्या था बेटा मेरे पास? एट था। एट था तो मैं क्या करूँगा? Eight plus two by two that T five. और मैं जानता हूँ इसको आर प्लस वन लिखता हूँ that is four plus one. तो आर कितना आ गया बेटा मेरे पास? फोर। तो वो फॉर्मूला क्या आ गया बेटा मेरे पास?
Eight C four three to the power four x to the power four. क्या सभी को समझ में आया? क्लियर हुआ? अगला क्वेश्चन देखिए बेटा, क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोल रहा है बेटा? Fourth term from the end in this expression. काम की बात समझना बेटा, अभी मैंने कहा था बेटा करने के दो तरीके। पहला तरीका T four from end is equal to T four, बेटा ये फोर है और ये क्या है बेटा, ये एन है, N minus four plus two, और एन यहाँ पे बेटा कितना दे रखा है मुझे, टेन दे रखा है, तो ten minus four that T eight, T eight का मतलब are is equal to seven, तो बेटा मेरे पास आ गया T eight is equal to ten C seven two की पावर एक्स की पावर थ्री, this into ये मेरा ए हो गया और ये मेरा बी हो गया पावर सेवन, ठीक है ना, ये था, याद है ना, N minus R ten minus three, three आ गया, ठीक है बेटा। ये मेथड फर्स्ट जो मैंने फॉर्मूला लिखाया था बेटा, मैंने कहा था इसका एक मेथड और है, मैंने कहा था दोनों को एक्सचेंज कर दो, क्या कर दो, एक्सचेंज कर दो, उसके बाद बिगनिंग से ही निकाल लो जो मुझे चाहिए। देखो मैंने क्या किया बेटा, सेकंड टर्म मैंने इन दोनों को एक्सचेंज कर दिया तो मेरे पास ये आ गया। अब मैं बजाय लास्ट के निकालने के इसको स्टार्टिंग से ही सेकंड टर्म निकाल लूंगा। एक्सचेंज करो और उसके बाद जो मुझसे पूछा गया वो निकाल लो, कहां से, बिगनिंग से, तो मुझे निकाल लो, इसके अंदर निकालो टी फोर, तो टी फोर कितना होगा, फोर का मतलब आर मेरा थ्री, तो ten C three minus one two the one by x square की पावर सेवन टू एक्स की पावर क्यूब। अब काम की बात समझना बेटा, हमने इधर ये निकाला था तो देखो इधर देखो ये और ये क्या दोनों सेम निकले, ये और ये क्या दोनों सेम निकले। अब बच्चा कहते हैं सर ये दोनों तो सेम नहीं निकले, बट मैं जानता हूं बेटा ten C three is equal to ten C seven होता है। तो एक तरीका तो फॉर्मूला याद करो, बट फॉर्मूले में भूलने का रिस्क रहता है। सेकंड अप्रोच कि अगर मुझे एंड से निकालना है तो नंबर को आगे पीछे कर दो, एक्सचेंज कर दो, और बजाय एंड के उसको स्टार्टिंग से ही निकाल लो, वही मेरा क्या होगा बेटा, फाइनल आंसर होगा। ओके बेटा।